दोस्तों, जल्दी ही आप लोगों के बीच में एक बार फिर से देखने को मिलेगा ashram season 3। जी हाँ, फरवरी के महीने में आश्रम चैप्टर नंबर 3 की अगर बात की जाए तो Bobby Deol और Bobby Deol के साथ में जो रोमांस करती नजर आने वाली हैं वो Tridha Choudhury हैं। Tridha Choudhury को आपने हाल ही में, अ, Bobby Deol के साथ में आश्रम चैप्टर 2 में देखा होगा, जो कि काफ़ी बोल्ड लुक दिए थे और वाकई में सभी ने काफ़ी पसंद भी किया था। लेकिन प्रकाश झा और Bobby Deol की इस सीरीज में देखने को मिला था कि शूटिंग के दौरान कुछ लोगों ने इन पर हमला भी किया था, शूटिंग को रुकवा दिया था, जिसके कारण शूटिंग में थोड़ी सी डिले हो गई थी। लेकिन अब फाइनली release date एक बार फिर से लोगों के बीच में आ चुकी है, क्योंकि फरवरी महीने में इसकी release date रखी गई है, जिसमें आप देख पाएंगे कि किस तरीक़ा से Bobby Deol और साथ में Tridha Choudhury सभी नजर आने वाले हैं। क्योंकि Tridha Choudhury की बात करें तो Tridha Choudhury खुद एक ऐसे एक्टर हैं कि जिन्होंने एक से बढ़कर एक बोल्ड सीन भी दिए हैं, एक से बढ़कर एक हिट, हिट web series भी दी है, जो कि लोग उन्हें काफ़ी अक्सर पसंद भी किया करते हैं। लेकिन इन दिनों Tridha Choudhury और Bobby Deol प्रकाश झा अपनी इस प्रोजेक्ट पर काफ़ी फोकस कर रहे हैं कि उनकी आने वाला प्रोजेक्ट जो कि आश्रम chapter 3 लोगों के बीच में जल्दी ही अगेन कमबैक करने जा रहा है। साथ ही दोस्तों, आपको कुछ अपडेट से अब रूबरू करवाने चाहता हूं। मैं, मैं आपको बताना चाहता हूं कि ashram chapter 3 में जो कि कुछ पोल पट्टी खुलती नजर आएंगी कि बॉबी, Bobby Deol का जो बाबा वाला लुक है उनकी पोल पट्टी खुलती नजर आएंगी कि बाबा आखिर कर क्या सकता है, कितनी घिनौनी हरकत की थी उसने अपने, अ, उनके साथ में जो उन्हें भगवान का रूप दिया करते थे, उन लेडीज़ों के साथ में उन्होंने बहुत गंदा काम किया था। वाकई में इसमें दिखाया है कि हम किसी बाबा को या किसी इंसान को अगर बाबा मानते हैं तो वो कितना गंदा रूप भी, भयानक रूप भी दिखा सकता है। वो ही इसमें Bobby Deol की पोल खोलते नजर आएगा। Bobby Deol ने वाकई में इस सीरीज़ को लोगों के बीच में इस तरीक़ा से पेश किया है कि लोग अब देख सकें कि आखिर बाबाओं की असलियत क्या होती है। और जहाँ तक हमारा सवाल है, हम तो बाबाओं का, आ, किसी का अपमान नहीं करते, लेकिन ये बात ज़रूर बताना चाहूँगा कि आश्रम चैप्टर 2 देखी होगी तो उसमें बाबाओं की पोल खुलती नज़र आ रही है। साथ ही दोस्तों, आप लोगों को बता देना चाहता हूँ गाइज़, अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए जुड़े हैं तो कृपया मेरे यूट्यूब चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक करके कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको आखिर कितना इंतजार है Ashram 3 का। Thank.